मैं आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के इस विशेष dainik rashifal के कार्यक्रम में, और बहुत बहुत शुभकामनाएं, ढेरों बधाइयां उन सभी लोगों को जिनका आज जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी या फिर स्पेशल डे है। कमेंट करके बताइएगा जरूर कि आपकी जिंदगी कैसी चल रही है, आप सभी कैसे हैं, क्योंकि ये जानना और इसके बारे में पूछना मेरे लिए ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप सभी हमारे परिवार के सदस्य की तरह हैं। <clears throat> आप देख रहे हैं 20 अगस्त मंगलवार का राशिफल। आपका मंगलमय दिन गुजरे, इसके लिए आप क्या करें, राशिफल के साथ साथ हम वो भी बताते हैं कि आपको कैसा दिन गुजारना चाहिए। चंद्रमा की सबसे पहले बात कर लेते हैं। रेवती नक्षत्र के मीन राशि में रात को दस बजकर सत्ताईस मिनट तक और फिर मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे। भाद्रपद कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि आज पूरे दिन रहेगी। आज ग्रहों से बनने वाले शुभ वैशी योग, पराक्रम योग का साथ मिलेगा, लेकिन केमद्रुम दोष और श्रापित दोष भी रहेगा। आज के दिन अगर आप कोई शुभ कार्य करना चाहते हैं, इसके लिए शुभ समय की तलाश करने हैं कर रहे हैं, जैसे कोई डॉक्यूमेंट पर साइन करना है, कोई फैसला लेना है, कोई मीटिंग करनी है। ये समय दोपहर को 12 बजे से 2 बजे तक है, लेकिन दोपहर को 3 से 4:30 बजे तक राहु काल है, उसे छोड़कर और कभी भी कर सकते हैं, लेकिन 12 से 2 सबसे अच्छा टाइम है। अब मैं आप सभी को आज को सफल बनाने का मेरा गुरु मंत्र बता रहा हूं, हो सके तो इसे अपनाइएगा जरूर। याद रखिए, जिंदगी में मुसीबतें चाय के कप में अगर आपने ध्यान दिया हो तो एक मलाई जमती है, वो मलाई की तरह ही जिंदगी में समस्या होती है। कामयाब वो लोग हैं जो उस चाय के कप में जमी हुई मलाई को फूंक मार के साइड में करके चाय पीना जानते हैं। इसे समस्याओं को दरकिनार करिए, साइड में रखिए और आगे बढ़िए। अभी तक आपने हमारे सुख सौभाग्य सूत्र में जो एंड में बताता हूं उसे वास्तु के बहुत सारे टिप्स को जाना है। अब मैं 23 अगस्त से वास्तु के टिप्स की बजाय ज्योतिष से जुड़ा हुआ कोई भी एक योग या फिर ऐसी कोई जानकारी जो आपके काम आ सकती है उसे बताऊंगा, ताकि हमारे सभी ज्योतिष प्रेमी, उस पर विश्वास रखने वाले लोगों को लाभ मिल सके। कार्यक्रम के अंत में आप मेरे स्केड्यूल को जानेंगे। अगर आप मुझसे पर्सनल मिलना चाहते हैं तो उसके लिए आ, मैं कहाँ कहाँ पर हूँ। अगर इस वक्त आप आपके काम में कोई बाधा आ रही है, कर्ज बढ़ रहा है, तो आज हम क्या उपाय करें, सुख सौभाग्य सूत्र में बात करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस प्रीमिसेस या फिर कोई ऐसा इंस्टीट्यूट चला रहे हैं जो कॉमर्शियल है, वहां पर हमें टॉयलेट किस दिशा में या कहां बनाना चाहिए।
चार भाग्यशाली सब्सक्राइबर की समस्याओं का समाधान भी होगा। देखिएगा, हो सकता है आज आपकी समस्या का समाधान हो जाए। सबसे पहले आज के ग्रहों की स्थिति बात करें तो चंद्रमा आ रहे हैं मेष राशि में, मिथुन राशि में राहु है, देव बुद्धि के कारक ग्रह बुध कर्क राशि में, सूर्य मंगल शुक्र सिंह राशि में, देवताओं के गुरु बृहस्पति वृश्चिक राशि में, शनि केतु का श्रापित दोष धनु राशि में। इसी से मैंने आपका आज का राशिफल तैयार किया है, जिसे आप अपनी चंद्र राशि और लग्न पर आधारित वैसे ही देखने का प्रयास करें। मेष राशि से शुरुआत करते हैं। आज आपको अपना ज्यादातर ध्यान अपने विवेक की तरफ देना है। आपका कॉमन सेंस कैसे बढ़ सके इस पर ध्यान देना है। अगस्त माह के मंथली राशिफल को भी अगर आपने देखा हो तो मैंने बताया था आप सभी को कि 20 अगस्त को चंद्रमा आपके बारहवें रहेंगे, जो हो सकता है कि आज आपके कोई काम में डिले, डिस्टर्बेंस, तकलीफ देने की कोशिश करे, जिससे आप अशांत भी हो जाएं। अगर ऐसा होता है तो आप अपना और अपनों का ख्याल कूल और रिलैक्स माइंड में रहते हुए अच्छे डिसीजन लेकर करें और यही सोचें कि समस्या एक दो दिन की चली जाएगी। और उसके लिए मैंने चाय के कप का उदाहरण दिया ही है आपको। बिजनेस में आज आपको धन से संबंधित मामलों में कुछ दिक्कत आ सकती है, डिले डिस्टर्बेंस हो सकता है, इसलिए अपना कोई व्यवस्था पहले से करके रखें। धन से जुड़े मामलों में सावधानी से काम लेना चाहिए। वर्क प्लेस पर दूसरों के व्यवहार से दुखी होने के बजाय अपने सुख से सुख सुखी हो जाएं और मानसिक तनाव को अपने ऊपर हावी होने न दें। कारण कि मानसिक तनाव जिंदगी में इंसान को बहुत सारी तकलीफ देता है। आपको स्वयं को संभालना आना चाहिए। एम्प्लॉयज पर सीनियर्स से कार्यों का प्रेशर होने से परेशानी बढ़ सकती है। हो सकता है आप लेट लतीफी, आलस्य, कुछ ऐसी स्थिति में फंस जाएं या अपने काम में ऐसे मशगूल हो जाएं कि आप अपने ऑफिशियल काम में ध्यान न दे पाएं। इसके लिए आपको टाइम टेबल अच्छा बनाना पड़ेगा। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप को लेकर आपकी मानसिकता थोड़ी सी प्रभावित हो सकती है, जिसके चलते आप अनैतिक कार्य करने की ओर प्रवृत्त हो सकते हैं। यानी जो काम आपके मंशा में नहीं है, जो काम आपको अच्छा नहीं लगता वो भी हो सकता है करना पड़ जाए। इसलिए कोई भी बड़ा निर्णय या छोटा निर्णय लेने से पहले सोच समझ के विचार कर लें और फिर आगे बढ़ें। स्टूडेंट के लिए अध्ययन में आज का दिन बहुत शुभ है, इसलिए डट कर मेहनत करिए। तनाव बढ़ने से हार्ट और डायबिटीज के मरीज लोगों के लिए आज दिन ठीक नहीं है, ध्यान रखिएगा। लकी कलर ब्राउन, नंबर फाइव शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा पश्चिम रहेगी। वृषभ राशि वाले लोगों को आज अपने खर्चों पर ध्यान देना चाहिए। क्या खर्चे हम बढ़ाकर ज्यादा लाभ दे सकते हैं या फिर खर्चों में कमी की जा सकती है, खर्चों से पूरा लाभ कैसे लिया जाए, इस पर ध्यान देना चाहिए। बिजनेस में उन्नति चाहने वाले लोगों को आप यह सोच सकते हैं कि उन्नति तो आप चाहते हैं, लेकिन उसके अनुसार जो मेहनत करनी चाहिए, जो कर्म करना चाहिए, शायद वो पूरा नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए त्वरित प्रगति प्राप्त हो, इसके लिए इसी वक्त काम की प्लानिंग में जुट जाएं।
वर्क प्लेस पर लिए गए निर्णय आपके लिए काफी हद तक फायदेमंद साबित होंगे। एम्प्लॉयज काम के प्रति निष्ठावान रहें, कार्य में मन भी लगेगा और लाभ भी मिलेगा। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप की किसी भी बात को लेकर आप सहमत हो सकता है ना हो, लेकिन डिप्लोमेटिक तरीके से काम करोगे तो लाभ मिलेगा। ऐसी स्थिति में मन मुटाव और मतभेद और मनभेद से बचने की पूरी कोशिश करें। स्टूडेंट आज पढ़ाई से भागने का बहुत मन करेगा, बहुत डिस्टर्ब डिस्ट्रैक्शन होगा। इसके लिए मैं चाहता हूं अच्छी नींद लेकर आप पढ़ाई पर लगें ताकि ये सब चीज़ें कम हो सके। सेहत को लेकर आपको ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं, बल्कि चिंतन करना चाहिए। छोटी मोटी समस्या आती रही है, डॉक्टर बनाए तो उसके लिए पेशेंट तो बनाने पड़ेंगे, यही सोचना चाहिए। Lucky colour lemon yellow, number eight शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा पूर्व रहेगी। मिथुन राशि वाले लोगों को आज आपका लाभ किस काम में है, क्या ऐसा काम करें कि आपको प्रॉफिट मिल सके, तो आप उसी काम की तरफ जद्दोजहद करें। बिजनेस पे किए गए परिश्रम से आज आपको फायदा ज्यादा मिलेगा। वर्क प्लेस पर आज यदि कुछ नया करने की चाहत रखते हैं तो पहले अच्छे से विचार और विमर्श कर लें, उसके बाद ही कदम बढ़ाएं। एम्प्लॉयज के व्यवहार में निर्मलता रहेगी। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप में वाद और विवाद से बचने की पूरी कोशिश करनी चाहिए और एक खुशनुमा वातावरण कैसे बनाया जाए, रोमांटिक माहौल कैसे बनाया जाए, इस पर विचार आपको करना चाहिए। रिलेटिव के साथ या किसी चिर परिचित व्यक्ति या फिर अपने मित्र के साथ विवाद होने की या विवाद में लड़ाई झगड़े तक की नौबत आ सकती है, इसलिए आपको ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए। जो भी बात हो उसमें धीरज, धैर्य और संयम से काम लें। स्टूडेंट समय से पूर्व रिवीजन को कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करें। सेहत में पहले से बेटरमेंट हो रहा है, गाड़ी बहुत संभल के चलानी चाहिए। Lucky colour pink, number one शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा दक्षिण रहेगी। कर्क राशि वाले लोगों को आज अपना ज्यादातर ध्यान अपने पिताजी की तरफ देना चाहिए। पिता से आपको संबंध अच्छे रखने चाहिए, पिता की मदद करनी चाहिए, पिता से संबंधित कोई भी बात जो अच्छी हो वो करनी चाहिए। कॉरपोरेट जगत में आपके व्यवहार और कार्यशैली से लोग काफी हद तक कायल हो जाएंगे। आपकी भाषा शैली से लोग प्रभावित होंगे। आपके व्यक्तिगत व्यक्तित्व में निखार आएगा। बिजनेस में भी फायदा होगा। वर्क प्लेस पर आज आप मजबूत इच्छा शक्ति के साथ कार्य को आगे बढ़ाते हुए उसमें सफलता अर्जित करेंगे। इसलिए मजबूत इच्छा शक्ति, सही योजना आपको लाभ देगी। एम्प्लॉयज अपने लक्ष्य को पाने के लिए शॉर्टकट की तरकीब अपनाने से पूरी तरह बचें, क्योंकि इससे आपको क्षणिक लाभ तो होगा लेकिन लॉन्ग टर्म में विपरीत परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में आपके कंधों पर जिम्मेदारियों का बोझ रह सकता है और आपके कंधे मजबूत है इसीलिए बोझ आ रहा है। समझदारी के साथ इन जिम्मेदारियों को निभाने से लाभ मिलेगा। तैयार और तत्पर रहें इसके लिए। स्टूडेंट को कॉम्पिटेटिव एग्जाम या जनरल एग्जाम जो अब शुरू होने वाले हैं उसके लिए अपने आप को फिट बनाते हुए, चाहे वो मेंटली हो या फिजिकली, और आगे बढ़े। सेहत पहले से बेटर है। लकी कलर व्हाइट, नंबर सिक्स सुबह, भाग्य उदय कारक दिशा पूर्व रहेगी। सिंह राशि वाले लोगों को आज अपना ज्यादातर ध्यान स्पिरिचुअल एक्टिविटीज और धार्मिक यात्राओं की तरफ होना चाहिए।
अगर आपने हमारा dainik rashifal के साथ साथ मंथली राशिफल भी देखा हो तो अगस्त माह के राशिफल में मैंने सिंह राशि वाले लोगों को बताया था कि आपके 20 अगस्त को चंद्रमा 8 में रहेंगे, जो हो सकता है कि कोई मानसिक अशांति आपको दे दे, कोई काम में डिले, डिस्टर्बेंस या तकलीफ दे दे। अगर ऐसा होता है तो यही सोचे एक दो दिन की समस्या निकल जाएगी। अपना और अपनों का ख्याल रखने की जिम्मेदारी आपकी खुद की है। बिजनेस में आज आपके लिए बेहतर होगा कि पैसों के मामले में किसी भी व्यक्ति पर आंख मूंद कर विश्वास न करें और जो भी काम करें या करवाते हैं उस पर खुद वॉच करिए और खुद काम करने की कोशिश करें। वर्क प्लेस पर आज आपको विषम परिस्थितियों का सामना करना भी पड़ सकता है और एम्प्लॉयज को उच्च अधिकारियों से <clears throat> कार्य का प्रेशर भी देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आज आप लेट ऑफिस गए हो, आलस्य हो, लेट लतीफ़ी हो, कुछ पर्सनल काम की वजह से डिस्टर्ब हो रहे हो, तो इसका खामियाजा आपको ऑफिस में भुगतना पड़ सकता है। इसलिए आप इसको कैसे मेंटेन करते हैं, कैसे हैंडल करते हैं, ये काबिलियत तो आपको भगवान ने दी है, बस आज उसका इस्तेमाल करिए। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप में आज विवाद की सुगबुगाहट मुझा रही है। ऐसा होने पर परिस्थिति को सही ढंग से संभालने और हैंडल करने की काबिलियत आपके अंदर है, उसको अप्लाई करिएगा। किसी बात को लेकर रिश्ते का अंत अंत भी हो सकता है, इसलिए रिश्ते बनाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती, बिगाड़ने में चंद दो बोली काम है, काफी है। स्टूडेंट का हॉलिडे को लेकर किसी ग्रुप डिस्कशन में बच्चों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ घूमने फिरने को लेकर ननिहाल या किसी हिल स्टेशन में जाने का भी मौका मिल सकता है। अध्ययन पर झुकाव कम रहेगा, सेहत पर ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। Lucky colour purple, number two शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा उत्तर रहेगी। कन्या राशि वाले लोगों को अपने ससुराल के प्रति ध्यान देना चाहिए और कोशिश करें कि जितना अच्छा ससुराल के प्रति व्यवहार होगा उतना अच्छा रहेगा। बिजनेस में नई चुनौतियों को स्वीकार करने के लिए उत्सुक रहेंगे और आखिरकार नए कीर्तिमान स्थापित करने में सफल रहेंगे। नौकरी में प्रमोशन की स्थिति रहेगी। एम्प्लॉयज का मन चाहे स्थान पर स्थानांतरण होना या कोई स्पेशल चीज होने से आप बहुत खुश होंगे। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में कई सकारात्मक बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। कोई भी फैसला लेने से पहले विचार और विमर्श जरूर करें और उन लोगों से जरूर डिस्कशन करें जो इसमें महारत हासिल करते हैं और आपके वेल विशर हैं। स्टूडेंट को अध्ययन में बदलाव की परम आवश्यकता है। मौसम बदलता है, आपको भी अपने एनवायरनमेंट को बदलने की पूरी कोशिश करनी चाहिए और अपने रूटीन को थोड़ा परिवर्तित करना चाहिए। सेहत में छोटी या मोटी परेशानियों का सामना आज आपको करना पड़ सकता है। लकी कलर ग्रे, नंबर सेवन शुभ है, भाग्योदय कारक दिशा पूर्व रहेगी। तुला राशि वाले लोगों को आज अपने जीवन साथी और जीवन संगिनी के साथ बेहतर तालमेल बिठाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। एक दूसरे की भावनाओं की कद्र करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। बिजनेस में विरोधियों की वजह से आपको कुछ अड़चनों का सामना करना पड़ सकता है। वर्क प्लेस पर आज आपके सामने अचानक कोई परेशानी आने से आप हड़बड़ाहट में कोई फैसला ले लेंगे।
बल्कि बल्कि थोड़ा सा प्रेशर कम रहोगे, थोड़ा सा शांत रहोगे तो आपको अपने आप सॉल्यूशन नजर आएगा, जिससे आपकी परेशानी खत्म भी हो सकती है। एम्प्लॉयज को आज अपने कार्यों में कुछ फेरबदल भी करने पड़ सकते हैं। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप से कहा सुनी भी हो सकती है। किसी बात को लेकर खटास आ सकती है, इसलिए आपको ध्यान रखना चाहिए कि वह खटास न आए। स्टूडेंट आज अध्ययन में आ रहे कंफ्यूजन के बारे में टीचर से, अपने वेल विशर से, अपने अच्छे दोस्तों से सलाह मशवरा जरूर करें। कोई पुरानी बीमारी वापस दरवाजा खटखटा रही, ध्यान रखिएगा। Lucky colour red, number five शुभ है। भाग्य उदय कारक दिशा दक्षिण रहेगी। वृश्चिक राशि वाले लोगों को आज कर्ज को खत्म करने के लिए, कर्ज को कम करने के लिए सही नीति और योजना बनानी चाहिए। कहां से हम इनकम जनरेट कर सकते हैं, कैसे इनकम को बढ़ा सकते हैं, इस पर ध्यान देना चाहिए। बिजनेस में आज आप अपने अधूरे कार्य निपटाने में काफी व्यस्त रहेंगे और ऐसा ही होना चाहिए। वर्क प्लेस पर आज दूसरों से मदद बेधड़क आप मांग सकते हैं और मदद करने का मौका मिले तो तुरंत कर लेना चाहिए। एम्प्लॉयज को आज अपनी कार्य क्षमता दिखाने का पूरा मौका मिलेगा, उसमें चूकिएगा मत। दो तीन बार आपको मौके अच्छे मिलेंगे जिससे धन कमा सकते हो, लाभ कमा सकते हो। इसलिए आंख और कान खुले रखिएगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में आज आपको ज्यादा ही पॉजिटिव हो सकते हैं। इसलिए आज के दिन को आपको कैसा बनाना है, कैसे इस पर काम करना है, इस पर विचार आपको करना होगा। आज के दिन आप कुछ ट्रैवल प्लान, आने वाले भविष्य की कोई योजनाएं बना सकते हैं, जिसके लिए बहुत अच्छा दिन है। एंटरटेनमेंट के लिए प्लानिंग हो सकती है, चाहे वो मूवी देखना हो या खेल कूद हो। स्टूडेंट को भी एंटरटेनमेंट के बाद आगे बढ़ना चाहिए। जिन लोगों को आधा शीशी दर्द है, यानी माइग्रेन है, चक्कर आते हैं, उन लोगों के लिए आज दिन ठीक नहीं है, ख्याल रखिएगा। Lucky colour cream, number one शुभ है। भाग्य उदय कारक दिशा पश्चिम रहेगी। धनु राशि वाले लोगों को आज अपना ज्यादातर ध्यान अपने धन लाभ को बढ़ाने की तरफ होना चाहिए। धन योग कैसे बन सकता है और धन के लिए मैं क्या एनवायरनमेंट बनाऊं जिससे मुझे लाभ मिल जाए। dainik rashifal के साथ साथ अगर आप मेरा मंथली राशिफल भी देखते हो तो मैंने आपको बताया था कि 20 अगस्त को चंद्रमा आपके चौथे रहेंगे, जो हो सकता है आपकी वजह से, मेरी वजह से, किसी और की वजह से कोई तनाव या अशांति हो जाए। अगर ऐसा होता है तो आप यही सोचें कि एक दो दिन की समस्या निकल जाएगी। अपना और अपनों का ख्याल रखने की जिम्मेदारी आपकी खुद की है, इसलिए कूल और रिलैक्स माइंड में रहते हुए काम करें। बिजनेस में आज आपको हर निर्णय लेने से पहले अच्छे से सोचना और विचार करना जरूरी होगा। वर्क प्लेस पर आज आपको किसी महत्वपूर्ण कार्य के सिलसिले में आगे बढ़ना पड़ सकता है, यात्रा करनी पड़ सकती है, कोई स्पेशल काम करना पड़ सकता है। हो सकता है मन मार के भी करना पड़े, लेकिन करना जरूर चाहिए। एम्प्लॉयज को आज अपने काम में काम से काम रखना चाहिए। किसी और की कई बार हम बातों में विश्वास कर लेते हैं, गॉसिप में विश्वास करते हैं, जिसे आम भाषा में पंचायती कहते हैं। पंच बनकर उसमें इन्वॉल्व होना वह नहीं करना चाहिए। इससे आपका भी लाभ नहीं है और दूसरों का भी नहीं है।
जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप के साथ कोई कड़वी बात हो सकती है, इसलिए कड़वी बात को कहने से बचना चाहिए। कोई और कहता है तो उसे नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि ये समस्या एक दो दिन की है। स्पोर्ट्स से जुड़े हुए खिलाड़ी हो या फिर पढ़ाई से जुड़े हुए विद्यार्थी हो, दोनों को अपने खून पसीना एक करने की आज आ, कसम खा लेनी चाहिए। कोई कमर कसने तक की नौबत आएगी तो कस लेनी चाहिए और इस पर खूब मेहनत करनी चाहिए। आज हड्डियों में दर्द, स्पेशली लोअर बैक में प्रॉब्लम हो सकती है, ख्याल रखिएगा। Lucky colour orange, number nine शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा उत्तर रहेगी। मकर राशि वाले लोगों को आज अपने माताजी की तरफ ध्यान देना चाहिए। बिजनेस में किसी टेंडर को लेकर आपके मन में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है। वर्क प्लेस पर आज आप गलत फहमी के शिकार भी हो सकते हैं। एम्प्लॉयज को कुछ नया करने के मौके भी मिलेंगे। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप का मूड अच्छा रहने से आप अच्छे रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि अपना और पार्टनर का मूड अच्छा रहे, वरना असफलता हाथ लगेगी। कोई पुराने विवाद, कोई पुरानी बातें, पुराना कोई अपमान, पुराने किसी टॉपिक को लेकर झगड़ा फसाद हो सकता है, ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। प्रैक्टिस करते समय स्पोर्ट्समैन को बहुत ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि आज आपकी परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी, लेकिन इंजरी की मुझे सुखबुगाहट नजर आ रही है। आज के दिन में अगर सही योजना बना के चला जाए तो काम भी पूरे होंगे, उल्टा एक्स्ट्रा और एडवांस काम हो सकते हैं। खिलाड़ियों के साथ साथ विद्यार्थियों का दिन भी आज बहुत अच्छा गुजरेगा, परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। पुराने रोगों में से कोई एक रोग आपको वापस परेशान कर सकता है, ख्याल रखिएगा। रूटीन डिस्टर्ब बिल्कुल भी ना होने दें। Lucky colour blue, number four शुभ है, भाग्योदय कारक दिशा दक्षिण रहेगी। कुंभ राशि वाले लोगों को आज अपना ज्यादातर ध्यान अपने आप को पराक्रमी बनाने की तरफ देना चाहिए। बिजनेस में आज आपका पुराने से पुराना कोई मनभेद और मतभेद आपके हाथ लग सकता है, इसलिए कोशिश करें कि ऐसा न हो। कोई पुराना मतभेद और मनभेद को लेकर आज हम नए सिरे से अगर झगड़ा फसाद कर लेते तो बहुत मुसीबत वाली चीज है, ध्यान रखिएगा। आज आपको कोई ऐसा इंसान मिल सकता है जो आपके जले पर नमक ना छिड़के बल्कि मरहम लगाने की कोशिश करें। वर्क प्लेस पर पुराने मामले में आपको राहत मिलेगी। एम्प्लॉयज आज पूरी तरह व्यवहारिक और संतुलित रहने की कोशिश करें। अपने काम से मतलब रखें, क्योंकि कोई और डिस्टर्ब करेगा। इसका असर आपके नज़दीकी लोगों पर भी पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और रिलेशनशिप में सुखद क्षणों का जो आपको आभास होगा और यह रोमांटिक और रोमांचक पल आपको बहुत याद आएंगे। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप में सरप्राइज होने वाला आज, जिसके बारे में आपने शायद सोचा होगा लेकिन पूर्णतः नहीं। स्पोर्ट्स से जुड़े हुए खिलाड़ी हों या पढ़ाई से जुड़े हुए विद्यार्थी हो, दोनों को आज प्रिपरेशन बहुत अच्छी करनी चाहिए और अपने कोच और टीचर से सलाह और मशवरा जरूर करना चाहिए। सेहत के मामले में दिन बहुत अच्छा है। खान पान से आपको ध्यान रखना चाहिए कि गलत खान पान से परहेज करना चाहिए, स्पेशली स्ट्रीट और outside food. Lucky colour maroon, number six शुभ है, भाग्योदय कारक दिशा पूर्व रहेगी। मीन राशि वाले लोगों को पैतृक संपत्ति या स्पेशली किसी संपत्ति के बारे में सोचना चाहिए, वो चाहिए चाहे वो डॉक्यूमेंटेशन हो, रिनोवेशन हो या खरीदना हो।
बिजनेस या निवेश का कोई अगर प्रस्ताव है तो उस पर आप बहुत सावधानी से विचार करने के बाद ही आगे बढ़ें। ऑफिस से परिस्थितियों के ऑफिस की गॉसिप या लैग पुलिंग या कोई भी ऐसी परिस्थिति जो कि आपके काम की गति को थोड़ा धीमा कर सकता है, आपको डिस्टर्ब और डिस्ट्रैक्ट कर सकता है, ऐसे लोगों से बचना चाहिए। एम्प्लॉयज का कार्यस्थल पर समय ज्यादा वेस्ट हो सकता है, इसलिए एंजॉय तो जरूर करें लेकिन वेस्ट बिल्कुल भी ना करें। जीवन साथी, लव लाइफ और रिलेशनशिप के साथ अपने आप को कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ने की कोशिश करें। ये नहीं सोचे कि अकेले ही सारे काम कर लेंगे या मेरी पत्नी काम कर लेगी या मेरे पति काम कर लेंगे। आपको बराबर दूसरे का साथ देना चाहिए, इसलिए काम आधा हो जाता है और जल्दी भी पूरा होता है। लव लाइफ और रिलेशनशिप में आज आप काफी सफल होंगे। डिनर, लंच या कोई ऐसी गेट टुगेदर की प्लानिंग हो सकती है जो बहुत आनंद देगी आपको। स्टूडेंट कॉम्पिटेटिव एग्जाम के तनाव को लेकर, उसे दूर करने को लेकर विशेष प्रयास करें। स्किन और हड्डी से जुड़े हुए कोई रोग वाले लोगों को ज्यादा ध्यान देना चाहिए। लकी कलर ग्रे, नंबर तीन शुभ है, भाग्य उदय कारक दिशा पश्चिम रहेगी। अगर आप लोग मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं आपको छोटा सा मेरा स्केड्यूल बता देता हूं, हो सके तो आप प्लान करिएगा। सात सितंबर को काठमांडू, सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को दुबई और अबू धाबी रहूंगा। उसके बाद अक्टूबर मंथ में इटली, जर्मनी और इंग्लैंड में रहूंगा। नवंबर महीने में मैं ऑस्ट्रेलिया, फिजी और सिंगापुर में रहूंगा। अगर आप भारत में रहते हैं तो 22 अगस्त को मैं दिल्ली हूं, 23 अगस्त को लखनऊ, 24 अगस्त को चंडीगढ़, 25 अगस्त को लुधियाना, 26 अगस्त को अमृतसर, 30 अगस्त को मुंबई और 31 अगस्त को पुणे रहूंगा। सितंबर सितंबर मंथ में मैं तालों के ताल नैनीताल भी जाने वाला हूं, तो आपको इसकी जानकारी शीघ्र ही मिलेगी। अब आप <clears throat> अपने जिंदगी से जुड़े हुए किसी वर्तमान के मसले में कोई कार्य में बाधा आ रही है, तकलीफ आ रही है, डिले डिस्टर्बेंस हो रहा है, कर्ज या फाइनेंस को लेकर परेशान है, तो आज आप मंगलवार के दिन कैसे मंगलमय वातावरण बना सकें, इसके लिए सबसे पहले तो कूल माइंड में रहकर समस्या को नोट करें, उसके हिसाब से आपके पास समाधान क्या क्या उसे नोट करें और फिर विचार विमर्श करके समाधान को आगे बढ़ा के कम कर सकते हैं। दूसरा, आज के दिन यानी मंगलवार के दिन हनुमान जी के किसी मंदिर में जाएं या घर के मंदिर में रखे हुए हनुमान जी मूर्ति के सामने बैठकर राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना है, वो भी सात बार, नहीं तो तीन बार अवश्य करें, वो भी न कर सके तो एक बार करें। इस उपाय को करने के साथ साथ आप हनुमान जी को चोला और साथ में <clears throat> तीन दाड़म अनार जो होते हैं पोमोग्रेनेट्स, वो आपको चढ़ाने चाहिए और उसके बाद उनसे प्रार्थना करें और हो सके तो सफेद आंकड़े के पुष्पों की माला भी अर्पित करें और उनसे प्रार्थना करें कि मेरी कर्ज मुक्ति हो, इसके लिए मुझे आशीर्वाद दें और मुझे शक्ति प्रदान करें कि मैं धन लाभ अर्जित कर सकूं। इसके बाद आपके कर्ज में और तकलीफें और कार्य में आ रही बाधाएं काफी हद तक कम हो जाएगी।
सुख सौभाग्य सूत्र में बात करते हैं कि अगर आप कोई बिजनेस प्रीमिसेस चला रहे हैं, उसमें जो टॉयलेट होता है वह आपको कहाँ बनाना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि यह साउथ दिशा में हो तो सबसे अच्छा है, या उत्तर पश्चिम की दिशा में हो तो भी बेटर रहेगा। जैसे मेरे सामने अभी उत्तर दिशा है तो मेरे लेफ्ट पे जो है वह पश्चिम दिशा होगी। उत्तर और पश्चिम की दिशा का जो कॉर्नर है वहां पर अगर टॉयलेट हो तो ज्यादा कारगर होता है। मैं आप सभी को हमारी मासिक पत्रिका grahon ka khel का सदस्य बनने के लिए आमंत्रित करता हूं। आप हमारी फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और शेयर चैट के माध्यम से भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आपका दिन मंगलमय हो, इसके लिए आप हमारी grahon ka khel dot C O dot I N website पर जाकर बहुत सारे सर्विसेज और कोशिश करें कि जो संकल्प की मुहिम है उसका हिस्सा आप सभी बन सकते हैं। शानदार दिन गुजरे इसकी प्रार्थना करते हुए अपनी जुबान को यहीं विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। आपकी और मेरी एक मुलाकात। आप में से बहुत सारे लोग मुझसे पहले भी कई बार मिल चुके होंगे। बहुत सारे लोगों की इच्छा होती है कि हम पर्सनली बैठकर अपनी समस्या का समाधान करें। मैं कोशिश करता हूं, चाहे वो रोजाना के राशिफल में चार लोगों के सब्सक्राइबर की समस्या का समाधान हो या लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से आप लोगों की समस्या का समाधान करता हूं। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने शहर में रहते हैं और हमें उनकी इच्छा रहती है वो पर्सनली मिलकर बात करें। इसी कड़ी में मैं आ रहा हूं आपसे मिलने के लिए आपके शहर में। इस कड़ी में मैं आपको मेरा छोटा सा स्केड्यूल बता देता हूं अगस्त और सितंबर महीने का, जिसे आप देखें और समझें और नोट करें। 30 अगस्त को मुंबई में और 22 अगस्त को दिल्ली रहूंगा। 17 अगस्त को मैं गुड़गांव, जिसे आप गुरुग्राम के नाम से जानते हैं। 23 अगस्त को लखनऊ, 24 अगस्त को चंडीगढ़, 25 अगस्त को लुधियाना और 26 अगस्त को अमृतसर रहूंगा और उसके बाद 31 अगस्त को पुणे में रहूंगा, महाराष्ट्र। सितंबर महीने में सबसे पहले 6, 8 और 20 सितंबर को मैं दिल्ली में रहूंगा। 7 सितंबर को काठमांडू, 9 सितंबर को नैनीताल और 13 सितंबर को अहमदाबाद में रहूंगा। उसके बाद 14 और 26 सितंबर को मैं मुंबई में रहूंगा। 15 सितंबर को मैं गोवा में रहूंगा। लास्ट टाइम जो लोग कर्नाटक में बेलगांव में जाने का प्रोग्राम था, लेकिन मैंने उसे गोवा कर दिया था। तो इस बार भी बहुत सारे लोग जो बेलगांव और गोवा में रहते हैं उन्होंने यही गुजारिश की थी कि आप गोवा ही आएँ, तो मैं गोवा रहूंगा। 21 सितंबर को मैं कोलकाता रहूंगा। 22 सितंबर को पटना रहूंगा बिहार में। 27 और 28 सितंबर को मैं दुबई और अबू धाबी में रहूंगा। अक्टूबर महीने में मेरा इंग्लैंड, जर्मनी और साथ में इटली का प्रोग्राम रहेगा। नवंबर महीने में मेरा प्रोग्राम रहेगा फिजी आइलैंड, सिंगापुर और ऑस्ट्रेलिया का। अगर आप इन शहरों और देशों में रहते हैं और मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, grahon ka khel dot C O dot I N पे, वहाँ से भी आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। या हमारे जोधपुर का जो कार्यालय है, जो नंबर दिए जा रहे हैं, वहाँ डायरेक्ट कॉल कर आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, या फिर आप ईमेल कर सकते हैं, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, डिटेल मिल सकती है। आपकी और मेरी एक मुलाकात निश्चित रूप से हमारी एक नहीं कई समस्याओं का समाधान बन सकती है। मुझे आप सभी का इंतजार रहेगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं।
लोग कहते हैं कि खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाएंगे, जबकि हमारे गुरुदेव Suresh Shrimali जी कहते हैं भाग्य लेकर आए हैं और कर्म लेकर जाएंगे। जी हां, यह बात एकदम सही है। यदि आप चाहते हैं अपने कर्मों द्वारा भाग्य में बदलाव और जानना चाहते हैं अपने जीवन का भविष्य, साथ ही अपने जीवन से जुड़ी हुई हर समस्या जैसे बच्चों की एजुकेशन, उनके करियर और विवाह, आपका जॉब या बिजनेस, ट्रैवलिंग, फैमिली लाइफ या फिर पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए सवाल आप हमसे पूछ सकते हैं। गुरुदेव न केवल उन सवालों का जवाब देंगे, बल्कि आपकी समस्याओं को दूर करने के उपाय और बेहतर जीवन जीने के कुछ सुझाव भी देंगे। इसके लिए आप गुरुदेव से पर्सनली मिल सकते हैं। टेलीफोन अथवा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा भी सीधे सवाल पूछ सकते हैं। आप चाहें तो अपनी या परिवार के सदस्यों की संपूर्ण जन्म कुंडली का विश्लेषण भी करवा सकते हैं। ये जन्म कुंडली विश्लेषण आप टेलीविजन के माध्यम से या फिर कंप्लीट फाइल भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट www.grahonkakhel.co.in पर एस्ट्रोलॉजिकल सर्विसेज पर क्लिक करना होगा या सीधे हमारे इंडिया में आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के इस नंबर पर जो है zero zero nine one nine eight two nine zero two double six two five पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। Address Suresh Shrimali, high court colony, Jodhpur, India. Contact number है zero zero nine one nine eight two nine zero two double six two five. Email address है info at the rate grahon ka khel dot co dot in.